So hello everyone, आज के वीडियो में आप सबका स्वागत है। सबसे पहले तो यार आप सब्सक्राइब कर देना चैनल को एंड बेल आइकन प्रेस करके डेफिनेटली आप ऑल पे ज़रूर से सेट कर देना। दूसरी बात यार, आप इस वीडियो में जब मैं टेक्निकल्स के बारे में बात करूंगा, हो सकता है आपको जो है चार पाँच छः कैंडल्स आगे दिखे। मतलब आप अपने चार्ट पे, अपने मोबाइल पे जब आप चार्ट खोलोगे तब आपको टेक्निकल में चार पांच कैंडल्स आगे के दिख सकते हैं। मेरे वीडियो में जो चार्ट खुला हुआ होगा उसमें नहीं दिखेगा। इसका रीज़न ये है क्योंकि मैं वीडियोस को प्री शूट कर रहा हूँ, तो उस वजह से जो है मैं पहले वीडियो को शूट कर रहा हूँ तो आपको कैसे दिखेगा। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जेपी पावर के बारे में। Mainly stock doesn't matter, matter करता है आज का जो एजुकेशन, uh, मतलब जो भी एजुकेशनल वीडियो होने वाला है वो मैटर करता है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो यार आपको अगर कोई भी डाउट है किसी भी स्टॉक को लेकर के, आप जस्ट कमेंट कर सकते हो एंड हमें बता सकते हो कि ये मेरा पर्टिकुलर स्टॉक है, इसके मुझे फंडामेंटल जानना है या इसका मुझे बिजनेस जानना है, तो उसके ऊपर मैं डिटेल में एक वीडियो बना दूंगा। आगे बढ़ते हैं एंड यहाँ पे जैसे मैंने कहा आज हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसे चीज़ों के बारे में जो कि आपको नहीं करना चाहिए ड्यूरिंग अ स्टॉक पिकिंग। मतलब किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना चाहिए। अगर मैं शॉर्ट में आपको बताऊं तो how not to find stocks या फिर how to मतलब how to stay away from this type of stocks जो कि आपका पैसा बनाएंगे नहीं, इरोड कर देंगे। तो स्टार्ट करते हैं। वीडियो में शॉर्ट रखने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले आपको uh, जो मार्केट कैप का आप देख रहे हो, ठीक है, डजेंट मैटर कितना भी उसका मार्केट कैप हो, हाँ थोड़ा मैटर करता है। अगर उसका मार्केट कैप कम होगा तो उसमें जो है ग्रोथ करना आसान होगा, अगर उसका मार्केट कैप ज़्यादा होगा उसमें ग्रोथ करना थोड़ा मुश्किल होता है। देखो मैं इस वीडियो को बहुत ही सिंपल रखने वाला हूँ क्योंकि बहुत लोगों को सिंपल चीज़ नहीं पता और लोग बहुत आगे निकल जाते हैं। लोग सोचते हैं यार आर ओ ई इतना है, आर ओ सी इतना है, प्राइस टू बुक इतना है और उसके बाद यहाँ पे पी रेशियो इतना है, ये वो है, वो ये है। लोग बहुत डिटेल में चले जाते हैं, लेकिन अगर आपको सिंपली जानना हो तो आप इस वीडियो को देखना। सिंपल है बट काफ़ी मज़ेदार होने वाला है। सबसे पहले इररेस्पेक्टिव ऑफ मार्केट कैप, मैं एकदम सिंपल रख रहा हूँ वीडियो को, ठीक है, एकदम बेसिक रख रहा हूँ। आप चले जाओ प्रॉफिट एंड लॉस में। इसमें आपको सिंपल सा क्या देखना है, आपको देखना है कि क्या सेल्स इंक्रीज हो रहा है, क्या साल दर साल सेल्स इंक्रीज हो रहा है। अगर आप यहाँ पे देखोगे वन सिक्स डबल ज़ीरो था, उसके बाद क्या हुआ, चौबीस सौ हुआ, अट्ठाईस सौ हुआ, चार हज़ार हुआ, हाँ हो तो रहा है, तो ठीक है आगे बढ़ते हैं। सेल्स तो इंक्रीज हो रहा है, नहीं ऐसा आपको नहीं करना है, आपको यहाँ से पूरा देखना है कि क्या पूरा इंक्रीज हो रहा है। और यहाँ पे आप देखोगे 4113 हो गया है, मतलब सेम रह गया। 4600 हुआ, इंक्रीज हुआ, 4800 इंक्रीज हुआ, 3800 डिक्रीज हुआ, 3200 डिक्रीज हुआ, 3300 वहीं पे रह गया और 4600 फिर थोड़ा इंक्रीज हुआ, फिर 5700। तो यहाँ पे आपको लग रहा होगा कि हाँ थोड़ा बहुत डिक्रीज भी हो रहा है, थोड़ा बहुत इंक्रीज भी हो रहा है। तो डिपेंड ये भी करता है कि कितना इंक्रीज हो रहा है। अगर आप यहाँ पे देखोगे ब्रॉडर व्यू पे तो 2015 से 2022 तक मैं कह सकता हूँ कि स्टॉक जो है लगभग स्टॉक चार हज़ार के आसपास रहा, चार हज़ार से साढ़े चार हज़ार के बीच में ही रहा। तो यहाँ पे कितने साल हो गए? आठ साल। आठ साल में स्टॉक जो है लगभग ना के बराबर इंक्रीज हुआ है। तो यही सब चीज़ आपको आइडेंटिफाई करना है। अगर कोई स्टॉक आपको ऐसा दिखता है कि वो लगातार एक ही जैसे नंबर्स थोड़े आगे पीछे थोड़े आगे पीछे करके दिए जा रहा है, तो आपको वो थोड़ा सा देखना है, समझना है। देखो यहाँ पे मैं डेफिनेटली बोलूँगा 2015 तक जो है ग्रोथ काफ़ी अच्छा था, डेफिनेटली अच्छा था, लेकिन उसके बाद जो है स्टॉक एक ही जगह पे फंस गया, तो वो प्रॉब्लम है। और इसमें आपको क्या हेल्प करेगा? इसमें आपको हेल्प करेगा कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ। इसी वजह से अगर आप देखोगे यहाँ पे कितना होना चाहिए, 25% के आसपास होना चाहिए, और 25% से इनफैक्ट ज़्यादा होना चाहिए। अगर 25% के आसपास होता है फिर ठीक है, अच्छा है। अगर 25% के बहुत नीचे, मतलब 20% के आसपास होता है फिर ओके ओके सा है। अगर 20% से भी नीचे होता है, 15% 10% होता है, फिर तो यार 15% मतलब not good, 10% very bad. यहाँ पे 10 साल का 9% नॉट गुड वेरी बैड, अच्छी बात नहीं है। और तीन साल पाँच साल में तीन परसेंट, यार आप खुद सोचो अगर 10 साल का मतलब अगर मैं 10% को नॉट गुड बोलता हूँ, वेरी बैड बोलता हूँ, तो 3% को मैं क्या बोलूँगा। यहाँ पे सिर्फ तीन साल का 21% है, जो डेटा थोड़ा फिर भी अच्छा है, फिर भी ठीक है। तो यहाँ पे यार ऑब्वियसली यहाँ पे एक बार से कोई काम नहीं चलता है, आपको ब्रॉडर व्यू देखना है, स्टॉक में ओवरऑल कोई ग्रोथ नहीं है। और यहाँ पे परसेंटेजेस आपको हेल्प करेंगे समझने में कि यार क्या मैं सही आइडेंटिफाई कर रहा हूँ, तो एक क्रॉस चेक आप कर सकते हो। प्रॉफिट्स अगर आप देखोगे तो प्रॉफिट्स में क्या है, यहाँ पे आप देखो आपको दो चीज़ें देखनी है, सेल्स और नेट प्रॉफिट, बस। ईपीएस आप चाहो तो देख सकते हो, लेकिन हाँ मैं एकदम एकदम बेसिक की बात कर रहा हूँ तो मैं एकदम बेसिक की बात ही करूँगा। यहाँ पे अगर आप देखोगे नेट प्रॉफिट ठीक चल रहा था, फिर हेविली नेगेटिव हो गया, उसके बाद क्या हुआ, फिर पॉजिटिव हुआ, बट यहाँ पे अभी फिर से जो है यहाँ पे नीचे जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ओवरऑल अगर आप एक बार इस तरह से कंपेयर करोगे तो 2012 में 401 करोड़ था, ठीक है। वो प्रॉफिट क्या हुआ, अभी कितना है, 55 है, 55 करोड़ है, या फिर आप कह सकते हो 5 करोड़ है। तो आप सोचो प्रॉफिट इंक्रीज हुआ है क्या, तो बिल्कुल इंक्रीज नहीं हुआ है, ऊपर से तो बहुत ज़्यादा डिक्रीज हो गया है। तो ये एक बात है, अगर आप इस तरह से ही देखोगे सेल्स को, तो सेल्स देखो आ, मतलब 1600 से 5700 पे ये जा चुका है, ठीक है। तो आ, कितना हो गया, लगभग आप मैं अगर बहुत अप्रॉक्स अगेन मान रहा हूँ तो तीन गुना मान करके चलते हैं, चार गुना, ठीक है, चार गुना मान करके चलते हैं, चार गुना इनफैक्ट ज़्यादा ही हो जा रहा है। तो इसके एक बीच का नंबर ले लेते हैं, साढ़े तीन गुना। तो लगभग सेल्स ग्यारह सालों में या बारह सालों में, अगर आप टीटीएम को इंक्लूड करो ना करो, तो ग्यारह बारह सालों में साढ़े तीन गुना हुआ है। और नेट प्रॉफिट तो यहाँ पे बहुत डिक्रीज हो गया है। तो अगर मैं सेल्स को ही कह रहा हूँ कि उतना अच्छा नहीं ग्रोथ है, तो नेट प्रॉफिट को मैं क्या कहूँगा, आप खुद आइडेंटिफाई कर सकते हो। और यहाँ पे नंबर्स के बारे में बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो नेगेटिव में नंबर्स हैं, minus ninety eight percent, minus sixteen percent है, फिफ्टीन परसेंट पाँच साल का है, तीन साल का सत्ताईस परसेंट। ये नंबर्स फिर भी ठीक है, लेकिन अगेन यहाँ पे आपको एक ब्रॉडर व्यू देखना होता है और स्टॉक प्रोसीजर के बारे में हम बात ही नहीं करते हैं। आरओई मैं आपको सिंपल बता दूं, आरओई का हिसाब किताब, आरओई अगर आपको सिंगल डिजिट में दिखे नॉट गुड, डबल डिजिट में दिखे देन उसके बाद आपको देखना होता है कि अगर वो 10, मतलब देखो डबल डिजिट में दिखे तो अगर वो 10 से 15 के बीच में है तो भी अच्छा, अच्छा नहीं है उतना, 15 से ज़्यादा है, 15 से 20 इसके बीच में तो फिर ठीक है, 20 से 25 के बीच में तो फिर अच्छा है, 25 से ऊपर है तो बहुत अच्छा है, 25 से 30 के बीच में तो बहुत अच्छा है, और अगर 30 के भी ऊपर है, 30-35% का है, 40% का है तो भी बहुत अच्छा है। यहाँ पे एक चीज़ आपको बस याद रखना है, मतलब थोड़ा बेसिक है तो मैं इसको बताना नहीं चाहता था बट मैं बता देता हूँ आपको। यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंस देखने मिलेगा, लेकिन अ, मतलब थोड़ा सा डिफरेंस देखने मिलेगा जैसे कि अगर आप कोई, अ, बहुत, अ, बड़ी कैपिटल एफिशिएंसी, मतलब जिसकी, जिसमें आपको बहुत ज़्यादा कैपिटल लगती है, कैपिटल इंटेंसिव जिसे हम कहते हैं, वैसी कंपनीज में देख रहे हो तो आपको यहाँ पे आरओई ऑटोमेटिकली कम ही मिलेगा। बहुत कैपिटल इंटेंसिव जो कंपनीज होती है, मतलब जो इंफ्रा कंपनीज होती है जिसमें बहुत बहुत कैपिटल लगता है, उसमें आपको आरओई थोड़ा कम देखने मिलता है। हो सकता है मतलब बहुत, मतलब चांसेस बहुत कम होते हैं कि आपको 35-40 तक का आरओई दिख जाए, नामुमकिन सा ही आप कह सकते हो। लेकिन हाँ, उसमें भी ऐसा भी नहीं कि बहुत कम, 20-25%, 20 से 25 के बीच में या, अ, 17-18 तक भी जो है वो ठीक मैं, अ, अच्छा मैं कहूँगा, है ना। तो खैर इसके बारे में और डिटेल में बाद में बात करेंगे, लेकिन हाँ आरओई जो है मैंने आपको बता दिया कि कहाँ से कैसा क्या हो सकता है। हाँ 25 के आसपास है आप समझ लो अच्छा है, ठीक है, 20 के आसपास है आप समझ लो ठीक है। और ओवरऑल अगर आप देखोगे तो मुझे इसमें तीनों ही चीज़ अच्छा नहीं लगा, ठीक है। और अगर कोई एक चीज़ गड़बड़ होती है, मैं आपको अगेन थोड़ा बता दूं, अगर कोई एक चीज़ गड़बड़ होती है, आपको लग रहा है यार आरओई तो इसका बहुत कम है, सेल्स और प्रॉफिट तो मुझे अच्छा लग रहा है, तो हो सकता है कि आगे वाले, आगे आने वाले सालों में सेल्स और प्रॉफिट भी खराब हो जाए या आरओई अच्छा हो जाए, क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता कि आरओई जो है वो 2-3% 5% है और यहाँ पे सेल्स ग्रोथ 40-40% का आ रहा है, नहीं हो सकता है। और अगर है तो आगे वो एडजस्ट हो जाएगा, या तो सेल्स नीचे आएगा या तो आरओई ऊपर जाएगा। इसमें 90% या 80% चांसेस में सेल्स या फिर कह लो प्रॉफिट जो है, ईपीएस जो है वही नीचे आता है। आगे बढ़ते हैं एंड यहाँ पे बैलेंस शीट पे चलते हैं। अगर आप यहाँ पे देखोगे रिजर्व्स जो है वो लगभग साढ़े तीन सौ, साढ़े तीन हज़ार करोड़ के रिजर्व्स है, बोरिंग्स जो है वो लगभग 4700 करोड़ की बोरिंग्स है। अगर आप देखोगे बोरिंग्स पहले बहुत ज़्यादा था रिजर्व्स से बहुत ज़्यादा, मतलब अगर आप यहाँ देखोगे, अ, 3400 करोड़ का रिजर्व है और 32,000 करोड़ की बोरिंग्स है, मतलब जितना रिजर्व है उससे 10 गुना बोरिंग है। तो आपको इस तरह की कंपनीज को अवॉइड करना है। अगेन यहाँ पे थोड़ा सा एक्सेप्शन लगता है, आपने केमिस्ट्री में पढ़ा है कि हाँ एक्सेप्शन है, ये एक्सपेंशन एक्सेप्शन है, वो एक्सेप्शन है, इसमें भी थोड़ा होता है। अगर आप दूसरे सेक्टर में जा रहे हो जैसे बैंक में, अब बैंक में यहाँ पे बैंक एनबीएफसी वहाँ पे बोरिंग रहेगा ही, वहाँ पे 10 गुना क्या, वहाँ पे 50 गुना, 20 गुना, 30 गुना, 100-100 गुने तक, 100-100 गुना खैर ज़्यादा हो जाता है, लेकिन हाँ आपको बहुत ज़्यादा बोरिंग मिलेगा। लेकिन उसमें आपको घबराना नहीं है, क्यों? क्योंकि बैंक जो होती है वो लेंडिंग एंड बोरिंग का ही काम करती है, तो उसमें बोरिंग ज़्यादा रहेगा ही। दूसरा, जैसे मैंने कहा कैपिटल इंटेंसिव जो कंपनीज है उसमें भी आपको बोरिंग ज़्यादा मिलेगा, लेकिन हाँ बैंक्स में आपको बोरिंग बहुत ज़्यादा मिलता है, मतलब एक्सेप्शनली हाई, ठीक है, क्योंकि उसका रीज़न है। आपको यहाँ पे जो कैपिटल इंटेंसिव बिजनेसेस है जैसे इंफ्रा, उसमें भी आपको बोरिंग ज़्यादा मिलेगा, बट यहाँ पे एक बट ये है कि आपको उसमें फिर भी देखना है कि बोरिंग्स बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है, आ, मतलब इस तरह का बोरिंग नहीं होना चाहिए। हाँ अगर ऐसा है कि यहाँ पे साढ़े तीन हज़ार है, यहाँ पे पाँच हज़ार है, या फिर मतलब इस तरह का रेशियो है, ठीक है, इस तरह का है, तब ठीक चलेगा। मतलब ऐसा नहीं है कि एकदम एक्यूरेट ऐसा ही, बट मैं कंटेक्स्ट के लिए आपको बता रहा हूँ कि मान लो 300 करोड़ का मान, मान लेते हैं थर्टी थाउजेंड करोड़ के रिजर्व्स हैं और फोर्टी फोर्टी फाइव थाउजेंड करोड़ का बोरोइंग है या फोर्टी थाउजेंड करोड़ का बोरोइंग है, तो फिर ठीक है। लेकिन अगर थर्टी थाउजेंड करोड़ के रिजर्व्स है और एक लाख करोड़ का बोरोइंग है और वो कंपनी जो है वो यहाँ पे कैपिटल इंटेंसिव कंपनी है जैसे कि इंफ्रा, तो इसमें थोड़ा मतलब ज़्यादा है बोरोइंग, ठीक है। और अगर ऐसा है कि मान लो ती, तीन हज़ार करोड़ के रिजर्व्स हैं और मान लो एक लाख करोड़ का बोरोइंग है, ठीक है, तीन हज़ार करोड़ के रिजर्व्स हैं या फिर मान लेते हैं सत्तर हज़ार करोड़ का बोरोइंग है, तो अगर ये बैंक है तो फिर भी मैं मान लूंगा अच्छी बात है, और अगर ये बैंक नहीं है तब तो बहुत दिक्कत वाली बात है। एंड ये भी कंपनी जो है कैपिटल इंटेंसिव भी है और यहाँ पे बोरोइंग्स और रिजर्व्स मुझे फिर भी यहाँ पे ठीक लगे इसी वजह से, है ना। सी डब्ल्यू I P देख सकते हो, कंपनी पहले बहुत करती थी, अब बिल्कुल नहीं करती है। खैर इन सबसे मतलब भी नहीं होता है। और आगे इन्वेस्टर्स में अगर आप देखोगे तो इन्वेस्टर्स में शेयर होल्डिंग जो है हमेशा याद रखना, प्रमोटर का शेयर होल्डिंग ज़्यादा होना चाहिए, पब्लिक का शेयर होल्डिंग कम होना चाहिए। देखो प्रमोटर का शेयर होल्डिंग ज़्यादा है, अगर F I S D I S promoter, ये हो गए स्ट्रॉन्ग हैंड्स, अगर इनके पास शेयर है, कंपनी का परसेंटेज ज़्यादातर इनके पास है, देन इट्स गुड. अगर पब्लिक के पास ज़्यादा है तो ये बहुत गलत बात है। अगर आप यहाँ पे देखोगे प्रमोटर्स के पास चौबीस परसेंट है, F I S D I S के पास चार परसेंट, बाईस परसेंट, लेकिन सबसे ज़्यादा किसके पास है, पब्लिक के पास है। तो यही चीज़ गड़बड़ है, इसी को आपको आइडेंटिफाई करना है। कुछ भी हो जाए पब्लिक के पास शेयर नहीं रहना चाहिए। आप इस चीज़ को थोड़ा सा और करेक्ट कर सकते हो कि रिटेल इन्वेस्टर के पास शेयर नहीं होना चाहिए, क्योंकि पब्लिक में जो है कुछ एच एन आईज भी आते हैं, तो अगर आप उनको माइनस कर दोगे, यहाँ पे जैसे पाँच छः सात, मैं सात इसमें माइनस कर देता हूँ, फोर्टी नाइन में से सेवन माइनस करोगे फोर्टी टू, मतलब मैं मान लेता हूँ forty two forty three percent के आसपास जो है वो पब्लिक का होल्डिंग है। तो यहाँ पे मतलब public in the sense retail investor, तो जहाँ पे forty three forty two percent का जो होल्डिंग है वो यहाँ पे आपको रिटेल इन्वेस्टर के पास देखने मिल जाता है। तो वहाँ पे तो यार मैं तो बिल्कुल नहीं जाऊँगा, क्योंकि पब्लिक के पास जितना कम शेयर होल्डिंग है उतनी ही अच्छी बात है। दूसरी बात, ये कभी नहीं होना चाहिए कि प्रमोटर शेयर को सेल कर रहे हैं, F I S D I share को सेल कर रहे हैं और बाई कौन कर रहा है, पब्लिक कर रहा है। ये भी एक बहुत नेगेटिव बात है। यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे शेयर प्रमोटर ने सेल किया थर्टी वन परसेंट से ट्वेंटी फोर परसेंट हो गया, डी I I ने जो है फिफ्टी थ्री परसेंट से सेल करते करते ट्वेंटी टू परसेंट पर कर दिया है, और पब्लिक ने पूरा बाई किया चौदह परसेंट से इन्होंने फोर्टी नाइन परसेंट पे ला दिया पब्लिक को। कितना बाई किया पब्लिक ने आप समझ सकते हो। तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। इसी का जस्ट अपोजिट, अगर पब्लिक से शेयर होल्डिंग प्रमोटर के पास जा रहा है या एफ I S के पास जा रहा है, डी I S के पास जा रहा है, तो ये बहुत पॉजिटिव बात होती है, ठीक है। तो ये ओवरऑल मैंने आपको बता दिया। पहली बात आप इस चीज़ को आइडेंटिफाई करो कि कौन सा इंपॉर्टेंट है। सबसे इंपॉर्टेंट है ग्रोथ, सबसे इंपॉर्टेंट है sales, profit, R O E, E P S.
ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है, यही सबको आपको सबसे पहला प्रायोरिटी देना है। अगर ये सब अच्छे हैं उसके बाद आपको देखना है बैलेंस शीट कैसा है, शेयर होल्डिंग कैसा है, ये कैसा है, वो कैसा है। अगर यहाँ पे यही अच्छे नहीं है तो आगे देखने का मुझे कोई मतलब नहीं निकलता है, क्योंकि अगर कंपनी पे ग्रोथ ही नहीं है तो लॉन्ग टर्म, लॉन्ग रन में वो कंपनी आगे नहीं बढ़ेगी, थोड़ा ऊपर नीचे करके वही रह जाएगी। अगर आप जेपी पावर की बात करो तो जैसे मैंने कहा कि ग्रोथ नहीं है, आपको लग रहा होगा यार कंपनी तो ग्रोथ कर रही है, आप क्या बात कर रहे हो, मैं आपको दिखाता हूँ, जस्ट वेट, ये चार्ट अभी लोड नहीं हो रहा है। तो, अ, ओवरऑल यही है कि आपको, अ, ये समझना है कि आपको जो है क्या चीज़ को ज़्यादा प्रायोरिटी देनी है, किस चीज़ को आपको कम प्रायोरिटी देनी है और वगैरह वगैरह। अ, जस्ट मैं यहाँ पे थोड़ा सा देख लेता हूँ, आई डोंट नो चार्ट क्यों लोड नहीं हो रहा है, एक बार मैं इसे, अ, रीलोड कर लेता हूँ ताकि जो है यहाँ पे लोड हो जाए चार्ट। तो, अ, मतलब ओवरऑल ये जो वीडियो था ये एक, अ, एग्जाम्पल पर्पस था, जस्ट एजुकेशनल पर्पस था, कोई यहाँ पे रिकमेंडेशन नहीं है, कोई यहाँ पे ऐसा, और हाँ ये भी नहीं है कि ये मार्केट कैप पर डिपेंड करता है कि यार मार्केट कैप इसका कितना है, अगर ज़्यादा मार्केट कैप है कम मार्केट कैप है, इस पे नहीं करता डिपेंड। डिपेंड इस पे करता है कि यहाँ पे जो है कंपनी किस सेक्टर में काम कर रही है, जैसे मैंने कुछ एक्सेप्शंस आपको बता दिए। और वही, अ, जो मार्केट कैप में वही है कि अगर बहुत बड़ी मार्केट कैप है, जैसे मैंने कहा था यहाँ पे जो कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ है, सेल्स ग्रोथ होना चाहिए 25% के आसपास या उससे ज़्यादा। लेकिन यहाँ पे जो बहुत बड़ी कंपनीज है आप देखोगे उसमें ऐसा नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि यहाँ पे कंपनीज बहुत बड़ी बन चुकी है। अब यहाँ पे सेल्स ग्रोथ नहीं होता है, इसका मतलब ये नहीं कि यार यहाँ पे तो ऐसा ही होता है कोई बात नहीं है, नहीं, सेल्स ग्रोथ जितना होगा, प्रॉफिट ग्रोथ जितना होगा, आप समझो स्टॉक प्राइस उतना ही ज़्यादा भागेगा। अगर सेल्स ग्रोथ कम है तो स्टॉक प्राइस कम भागेगा, ज़्यादा है तो ज़्यादा भागेगा। तो ठीक है यार, यहाँ पे, अ, मैं चार्ट यहाँ पे पता नहीं क्यों लोड नहीं हो रहा है, और <laughs> ऐसे तो यार बहुत बातें हो गई। ओवरऑल, अ, मैं आपको यही बताना चाहूँगा कि यहाँ पे जो है कोई चार्ट अगर आपको ऐसा दिखता है, ठीक है, आप इसी के चार्ट को खोलना, जेपी पावर को अपने आप स्क्रीन पे खोलना, आपको दिखेगा चार्ट जो है ऊपर से आया नीचे इस तरह से आ करके जो है ख़त्म हो गया, फिर ऐसे करके ये अब जा रहा है। तो जहाँ पे आपको चार्ट ऐसा दिख जाए कि ऊपर से जो है 2007-8 से गिरता गिरता ये 2010 तक एकदम, अ, 60% 70% गिर गया, उसके बाद ये जस्ट फ्लैट जा रहा है या थोड़ा थोड़ा ऊपर जा रहा है, तो इस तरह को मैं तो इग्नोर करता हूँ, मैं तो इसमें जाता ही नहीं हूँ। और ये चीज़ भी आपको समझनी है। ओके सो यार चार्ट लोड हो चुका है तो एक बार बात ही कर लेते हैं। तो मैं जो कह रहा था कि स्टॉक जो है ऊपर से 2007-8 से लगातार गिर रहा है, देख सकते हो यहाँ पे 2000, एक सेकंड, हाँ अगर आप देखोगे ये देखो दो हज़ार, अ, सात नहीं 2010 की बात है। ओके सो 2010 में लिस्टिंग हुआ, तब से लगातार गिर रहा है, गिर रहा है, गिर रहा है, और उसके बाद यहाँ पे लगभग फ्लैट परफॉर्मेंस हो गया स्टॉक का, आप देखोगे। उसके बाद स्टॉक जो है अब धीरे धीरे ऊपर जा रहा है। तो लोग सोचते हैं यार ये जो है फिर से वहाँ तक चला जाएगा, तो अगर वहाँ से गिरा है और अब जो है पैसा हमारा 50 गुना हो जाएगा। यार ये सब बेफिजूल की बातें है। अगर उस स्टॉक को वहाँ तक जाना ही होता, ठीक है, देखो यार जा सकता है, कोई दिक-, कोई ये नहीं है, बट आप खुद सोचो ना, अगर उस स्टॉक को वहाँ तक जाना ही होता तो वहाँ से वो गिरता ही क्यों, ठीक है।
हाँ, अगर ऐसा होता है कि यार कुछ चेंज हुआ है, बिजनेस मॉडल चेंज हुआ है, ये वो, तो फिर बहुत अलग बात है, लेकिन क्योंकि हम बेसिक रख रहे हैं इस चीज़ को तो ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं करेंगे। तो यहाँ पे इस तरह के चार्ट में आप खुद ही सोचो, दो जो बंदा 2010 में इन्वेस्ट किया होगा अराउंड अस्सी रुपये पे, अभी उसके जो पैसे हैं वो लगभग दस रुपये पे आ चुके हैं, ठीक है। अस्सी रुपये से जो करप्ट जो करेक्ट होकर के क्रैश होकर के दस रुपये पे पैसे आ चुका है, ठीक है। जो जिस बंदे ने 2010 से 2023, तेरह साल हो चुके हैं, तेरह चौदह साल में कोई पैसा ही नहीं कमाया है, क्या आपको लगता है कि आप इससे पैसा कमा लोगे जिसने तेरह चौदह साल में कोई रिटर्न ही बना करके नहीं दिया हुआ है? तो मुझे तो नहीं लगता। अगर आपको लगता है तो यार मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं दूंगा, बट मुझे नहीं लगता, इसलिए मैं इन सब स्टॉक्स को इग्नोर करता हूँ। जहाँ पे आपको ऐसा पैटर्न दिख जाए इस तरह से गिरता हुआ, मैं उसमें जाता ही नहीं हूँ, क्योंकि अगर इसे बढ़ना ही होता ये गिरता ही नहीं, सीधी बात है। एंड करते हैं वीडियो को। वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, कोई डाउट है कमेंट करके पूछ लेना। बाय बाय, जय हिंद एंड thanks for watching.